Hello everyone, I am Priyanka और जो आज की हमारी क्लास रहेगी, इस क्लास में Chapter 7 की जो हमारी Miscellaneous Exercise है उसके लास्ट कुछ चार पांच क्वेश्चन बचे हुए हैं, तो उन्हीं को आज की क्लास में हम कंप्लीट करने वाले हैं। तो पिछली क्लास में 39 तक क्वेश्चन हमने कंप्लीट कर लिए थे, तो पिछले वीडियो की लिंक आपको ऊपर मिल ही जाएगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे चैप्टर की playlist की लिंक मिल जाएंगी, तो वहाँ से आप कोई भी चैप्टर playlist के थ्रू बिल्कुल आसानी के साथ देख सकते हैं। ठीक है, तो क्लास को स्टार्ट करेंगे हम। तो हमने यहाँ पर लिया है क्वेश्चन नंबर 40। तो यहाँ पर हमको बोला गया है कि भाई इसकी वैल्यू हमको फाइंड करना है as a limit of a sum. तो देखिए, जब हमने डेफिनेट इंटीग्रल स्टार्ट किया था तो सबसे पहले हमने यही पढ़ा था कि हमको इंटीग्रेट करना है as a limit of a sum. सबसे पहली चीज हमने यही पढ़ी थी। तो इसका जो एक मैथमेटिकल एक्सप्रेशन होता है उसी से हम इसको सॉल्व करते हैं। वो आया कैसे था तो हमने उसको प्रूव भी किया था। तो वो सारी चीज़ अगर क्लियर नहीं है तो आप बिल्कुल इंट्रोडक्शन वीडियो से देख सकते हैं, यहाँ पर लिंक मिल जाएगी। तो चलिए सबसे पहले तो देखिए हमको क्लियर हो गया कि as a limit of a sum इसको हमको इंटीग्रेट करना है, इसकी वैल्यू फाइंड करना है। तो लिमिट ऑफ अ सम का जो फॉर्मूला है वो क्या है हमारा, सबसे पहले हम वो लिख लेते हैं। तो ये हमारा <clears throat> as a limit of a sum का एक्सप्रेशन है, मैथमेटिकल एक्सप्रेशन। तो बस इसी में हमको सारी वैल्यू फाइंड करना है। बस हमको क्या पता होना चाहिए हमारा ए क्या है, बी क्या है, हमारा फंक्शन क्या है। यहाँ पर एन की वैल्यू हमको एच से मिलेगी। ठीक है, तो हम फाइंड कर लेते हैं। एच अपना होता है b minus a upon n। तो देखिए b माइनस ए यानी one minus zero, one upon n, और b माइनस ए की भी जरूरत पड़नी पड़नी है तो b minus a equal to भी आ गया अपना 1। इसके अलावा अपना फंक्शन क्या है, f of x equal to e की डिग्री टू माइनस थ्री एक्स। इतनी बात क्लियर हो गई होगी। ठीक है, तो ये सारी वैल्यू यहीं से देख देख के हमने कंपेयर करके लिखी। ए कितना है 0, बी कितना है 1, फंक्शन अपना ए की डिग्री टू माइनस थ्री एक्स। इसके बाद फॉर्मूले में बी माइनस ए की जरूरत है तो बी माइनस ए फाइंड कर लिया। एच यहाँ पर लगेगा ही लगेगा, तो एच की वैल्यू हो गई b minus a upon n, ये फॉर्मूला होता है, ये हो जाएगा वन अपॉन एन। ठीक है, अब इसमें वैल्यू रखेंगे हम। तो देखिए b माइनस ए अपना कितना अभी अपन ने फाइंड किया 1, और 1 का मल्टीप्लाई आप इसमें करोगे तो 1 तो मतलब यही की वैल्यू आ जानी है, तो b माइनस ए हो गया 1, 1 को नहीं लिख रहे हैं, ये हमने लिखा लिमिट n tending to infinity one upon n. अब इसके अंदर सारी वैल्यू हमको रखना है, तो सबसे पहले आप देखें एफ ऑफ ए, तो एफ ऑफ ए फाइंड करेंगे तो ए कितना है आपका ज़ीरो, तो एफ ऑफ ज़ीरो फाइंड करिए। तो फंक्शन अपना क्या है, ई की degree two minus three x, और एक्स की जगह पे यहाँ आ जाएगा आपका ज़ीरो, तो थ्री इंटू ज़ीरो ज़ीरो, तो ये पूरा गया, तो ये आ गया ई स्क्वायर, ठीक है, बीच में प्लस। फिर एफ ऑफ आप a, a plus h find करेंगे तो ए कितना है आपका ज़ीरो प्लस एच, तो टू माइनस थ्री एक्स की जगह पे आ जाएगा आपका एच, ठीक है। तो आई होप आप बात समझ पा रहे होंगे। F of a plus h की वैल्यू हमने फाइंड करी है, ए अपना ज़ीरो है, ज़ीरो प्लस एच हो गया अपना एच, तो फंक्शन अपना जो है उसमें एक्स की जगह पे हमने एच रख दिया, दैट्स इट, ठीक है। तो ई की degree two minus three h plus इसी तरीके से ई की degree two minus two into three h, I mean three into two h plus and so on plus e की degree two minus three h की जगह पे आ जाएगा n minus one h. Okay, clear हो गई बात, ठीक है। तो ये हटा देते हैं अपन। सो यहाँ पर हमने ये वैल्यूज यहाँ से फाइंड कर ली और बीच में भी कई सारी वैल्यू होंगी। अब इसको सॉल्व करना है तो इसको सॉल्व कैसे करेंगे, देखिए ये limit n tending to infinity one upon n. अब यहाँ पर आप हर टर्म में एक चीज़ देखें, ई की डिग्री टू यहाँ पर भी है, ई की डिग्री टू यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, और बीच के जो सारे टर्म है उनमें भी और इसमें भी ई की डिग्री टू है। थोड़ा सा रफली समझाती हूँ मैं आपको। देखिए ई की डिग्री है टू माइनस थ्री एच, समझ रहे बात को, ई की डिग्री क्या है टू माइनस थ्री एच, तो डिग्री में आप देखें टू है और माइनस थ्री एच है, तो इनके बीच में माइनस है, मतलब ये होंगे डिवाइड में, यानी ई की degree two divided by E की डिग्री थ्री एच। जब डिवाइड में होते हैं तो इनकी डिग्री हो जाती है माइनस, समझ रहे हैं बात को, ठीक है, माइनस हो जाती है। तो यहाँ पर सभी जगह से ई की डिग्री टू कॉमन आ जाएगा, जो बचेगा मतलब वो दिख ही रहा है आपको, यहाँ माइनस थ्री एच बचेगा, यहाँ minus three into two h बचेगा, यहाँ minus three into n minus one h बचेगा, और यहाँ तो कुछ नहीं वन बचेगा, ठीक है। तो हमने सभी जगह से ई स्क्वायर कॉमन निकाला, तो यहाँ पर अब क्या बचेगा, वन प्लस ई की degree minus three h plus E की degree minus three two h plus and so on plus E की degree minus three n minus one h.
ओके, तो यहाँ पर अब आप देखें ये जो ई स्क्वायर अपना कॉमन निकला है ये कांस्टेंट है, क्योंकि ना इसमें एच है ना ही एन है, तो हमने क्या किया, इसको बाहर निकाल दिया, ठीक है, क्योंकि कांस्टेंट है। फिर यहाँ पर हमने लगाया limit n tending to infinity one upon n as it is. अब ये जो करली ब्रैकेट आपको दिख रहा है ये, क्योंकि ये तो अपना बाहर निकल गया, ठीक है। अब ये जो करली ब्रैकेट के अंदर है ये हमारी है एक सीरीज, ये है जीपी, एपीजीपी हमने पढ़ा है। अब जीपी कैसे, क्योंकि सभी में जो कॉमन रेशियो आ रहा है ना, ये कॉमन रेशियो आपका आ रहा है ई की डिग्री माइनस थ्री एच, ठीक है, और सभी के बीच में प्लस लगा हुआ है, यानी कि sum of n terms of GP का फॉर्मूला यहाँ पर हमारा लगेगा। तो थोड़ा सा रफली मैं आपको बता देती हूँ, अगर आप जीपी में जो फर्स्ट टर्म है, अगर आप फर्स्ट टर्म देखेंगे तो ये तो वन है आपका, जिसको हम ए सपोज करके चलते हैं अपनी सीरीज के अकॉर्डिंग, और इसमें जो कॉमन रेशियो आर है ये है आपका ई की डिग्री माइनस थ्री एच, और सम ऑफ एन टर्म्स का फॉर्मूला होता है ए वन माइनस आर की degree n upon one minus r, ये फॉर्मूला होता है। तो बस यही फॉर्मूला मैं यहाँ पर अप्लाई कर रही हूँ। तो देखिए सबसे पहले सम ऑफ एन टर्म्स लगेगा यहाँ पर, तो ए, ए कितना है अपना वन, ठीक, फिर इसके बाद वन माइनस आर की डिग्री एन, तो वन माइनस आर, आर मतलब कॉमन रेशो, कॉमन रेशो है ई की डिग्री माइनस थ्री एच, ठीक है, ठीक है, तो वन माइनस आर की डिग्री एन, एन, तो ये लगाया अपन ने n upon one minus r. Okay clear, बात समझ में आ गई। तो ये हमारी जीपी थी, यहाँ पर सभी के बीच में प्लस था, यानी sum of n terms of GP का फॉर्मूला हमने यहाँ पर अप्लाई कर दिया। ये साइड में मैंने लिखा हुआ है, साइड में आप लगे तो इसको नोट कर ही लीजिएगा, ठीक है, ताकि आपको ये समझ में आ जाए कि ये हमारा कैसे आया। अब क्या किया जाए, तो देखिए यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, ये ई स्क्वायर अपना एज इट इज, ये limit n tending to infinity one upon n. अब देखिए अभी तक हमने एच की वैल्यू नहीं रखी है, तो अब हम क्या करेंगे, एच की वैल्यू रख देते हैं। तो देखें आप, ये हमारा वन माइनस, देखो वन का मल्टीप्लाई अंदर करोगे तो ये अपना वही का वही आ जाएगा, तो ये अपन ने लगाया ब्रैकेट। अब देखो ये अपना वन माइनस, एक काम और करते हैं, देखो ये ई की डिग्री माइनस थ्री एच है, नेगेटिव है, पॉजिटिव बनाने के लिए अपन इसको डिनोमिनेटर में ले जाते हैं, तो ये हो गया पॉजिटिव ई की डिग्री थ्री एच, और इसकी डिग्री में एन तो पहले से है ही, सेम हम डिनोमिनेटर में करते हैं one minus one upon E की डिग्री पॉजिटिव थ्री एच। बात क्लियर हो गई, ठीक है।
क्लियर। अब हम h की वैल्यू रखते हैं, तो हमारी h की वैल्यू क्या थी, b माइनस ए अपॉन एन, यानी वन अपॉन एन। तो यहाँ पर रख देंगे, इसको मैं हटा रही हूँ। तो देखो इसके आगे सॉल्व कर रहे हैं, तो h की वैल्यू हमने रखी वन अपॉन एन, तो अपना ये e square as it is, limit n tending to infinity अपना है ही वन अपॉन एन। अब थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा आप, मैं क्या कर रही हूँ, ये h की वैल्यू भी रख रही हूँ, साथ ही साथ ये जो डिग्री n है ना, इसको यहाँ और यहाँ दोनों जगह अप्लाई कर रही हूँ, क्योंकि डिग्री है तो न्यूमरेटर में भी आएगी, डिनोमिनेटर में भी आएगी, ठीक है। तो ध्यान से देखें, वन माइनस वन की डिग्री n अपॉन ई की डिग्री थ्री और h अपन ने लिया है वन अपॉन एन और इस पे डिग्री n, तो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों जगह हमने डिग्री n लगाई है और h की वैल्यू जो वन अपॉन एन थी ना, ये भी मैंने रख दी है। अब आप क्लियरली देखें, इस n से ये n गया, डिनोमिनेटर में चलते हैं अपन, तो डिनोमिनेटर में तो कुछ नहीं, अपना वन माइनस वन अपॉन ई की डिग्री थ्री अपॉन एन है ये। क्लियर। तो देखिए ये फॉर्मूला तो पता ही है आपको, ठीक है। तो आप एक काम करिए, ये यहाँ तक आप नोट कर लीजिए, इस स्टेप तक आप नोट कर लीजिए, ठीक है। समझ में आपको आई गया, लिमिट ऑफ अ सम का ये हमारा फॉर्मूला है, ए की वैल्यू, बी की वैल्यू, एच की वैल्यू, बी माइनस ए की वैल्यू, एफ ऑफ एक्स, ये सारी वैल्यू हमको पता होनी चाहिए। हमने इस फॉर्मूले में ये वैल्यू पुटअप करी इसके अकॉर्डिंग और फिर थोड़ा सा हमने सॉल्व किया, ठीक है। मेन काम अपना स्टार्ट हुआ है यहाँ से, हमने ई स्क्वायर कॉमन लिया, ये हमको जीपी दिख गई और यहाँ पर हमने sum of n terms of GP का फॉर्मूला अप्लाई कर दिया। तो देखिए अब इसके आगे से समझ रहे हैं, तो बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप हम समझते चल रहे हैं हर एक एक चीज़। तो ये ई स्क्वायर अपना कॉमन है ही, ठीक है, one upon I mean limit, फिर one upon n, limit n tending to infinity और ये वन अपॉन एन अपना है ही, ये अपन ने लगाया ब्रैकेट। अब एक चीज़ आप देखें, वन की डिग्री एन, वन की डिग्री एन मतलब वन, ठीक है, तो ये आ गया वन माइनस वन अपॉन, देखो एन से एन कट गया, ये आ गया ई की डिग्री थ्री, ठीक। अब इसके डिनोमिनेटर में, तो ये थोड़ा सा हम बड़ा ब्रैकेट लगाएंगे यहाँ पर, ये डिनोमिनेटर में क्या है, इसको भाई एलसीएम लेके सॉल्व करेंगे तो यहाँ आ जाएगा ई की degree three n, three n I mean three upon n minus one upon e की डिग्री थ्री अपॉन एन, ये ब्रैकेट क्लोज।
हम्म, ठीक है, तो अब हमने प्रॉपर इसको लिख लिया है। तो देखिए इसको हमने एलसीएम लेके सॉल्व कर लिया, ई की degree three upon n minus one upon e की डिग्री थ्री अपॉन एन। अब ये जो न्यूमरेटर इसको देखें आप, one minus one upon e cube, तो यहाँ पर भी एन और एच नहीं है, मतलब ये भी कांस्टेंट है, तो इस कांस्टेंट को भी हम बाहर ले आएंगे। तो देखें ई स्क्वायर तो अपना है ही, और ये आ गया अपना one minus one upon e cube बाहर। ओके, अब आप देखें ये अपन ने लगाई limit n tending to infinity one upon n, ये लगाया अपन ने ब्रैकेट। अब एक चीज़ का ध्यान दें आप, यहाँ तो बचा वन और ये ई की डिग्री थ्री अपॉन एन ऊपर जा सकता है, बिल्कुल जा सकता है, तो ये आ गया अपना ई की degree three upon n upon e की degree three upon n minus one. Okay, कुछ ज़्यादा ही बड़ा ब्रैकेट लगा दिया, चलो ये हो गया, इतना सॉल्व हो गया। बाकी अब मैं इसको हटा देती हूँ नीचे वाला, और नोट करना चाहते हैं तो बिल्कुल वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं। तो अब इसको आगे सॉल्व करने की बात हम करते हैं, तो यहाँ है three upon n, three upon n, यानी कि एन की जगह पे इन्फिनिटी रखेंगे तो ये भी जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, और ई की डिग्री जीरो यानी one, one minus one zero, यानी कि ये डिफाइन नहीं होगा, मतलब इसको आगे और हमको सॉल्व करना पड़ेगा। तो कैसे किया जाए, तो देखिए जब हमने limit of a sum start किया था तब मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया था कि लिमिट, देखिए यहाँ पर n और h में कंफ्यूज नहीं होना है, अगर h zero की तरफ टेंड कर रहा है तो n infinity की तरफ टेंड करेगा, तो limit h tending to infinity, और सॉरी जीरो, e की degree h minus one upon h, ठीक है, इसकी वैल्यू हो जाएगी आपकी वन। ये फॉर्मूला हमने पढ़ा था, I think मैंने फॉर्मूला जब आपको लिखाया था तब मैंने h की जगह पे n लिख दिया था, तो उसको करेक्ट कर लेना है, क्योंकि अगर h zero की तरफ टेंड करेगा तो n infinity पर टेंड करेगा, इस चीज़ का ध्यान देना है ना। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो ये वन अपॉन एन के फॉर्म में, तो अगर इसको n में चेंज करें तो ये हो जाएगी आपकी limit n tending to infinity, क्योंकि h zero की तरफ टेंड कर रहा है तो n infinity की तरफ टेंड करेगा, ये हो जाएगा e की degree one upon n minus one upon one upon n equal to one. तो अब यहाँ पर क्योंकि n tending to infinity चल रहा है अपना, तो हमको इस तरह का फॉर्मूला बनाना पड़ेगा। अब आप एक चीज़ देखें, e की degree one upon n minus one, e की degree three upon n minus one, इतना टर्म है हमारे पास, यहाँ वन अपॉन है तो यहाँ पर इसका सेम टू सेम बनाने के लिए थ्री अपॉन एन लाना पड़ेगा। समझ रहे हैं बात को, ये तो अपनी अलग कहानी है। यहाँ पर सिर्फ इतना देखा जाए तो e की डिग्री यहाँ थ्री अपॉन एन है और यहाँ वन अपॉन एन है, one upon n one upon n, तो थ्री अपॉन एन इसके अपॉन में थ्री अपॉन एन लाना पड़ेगा। तो ध्यान दीजिए, ई स्क्वायर के अंदर मल्टीप्लाई करना तो ये हो जाएगा e square minus e square upon e cube, ये limit n tending to infinity one upon n. अब बस इस चीज़ को ध्यान से समझना आप, यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, ई की डिग्री थ्री अपॉन एन है, माइनस वन है, हमने क्या किया, इसमें डिवाइड किया थ्री अपॉन एन का, तो ऑब्वियसली हम मल्टीप्लाई भी करेंगे थ्री अपॉन एन का, बैलेंस तो करना पड़ेगा ना भाई, बाहर से ला रहे हैं ना हम चीज़ें, तो थ्री अपॉन एन से डिवाइड किया और यहाँ पर मल्टीप्लाई भी कर दिया। इस एन से ये एन कट गया, ये थ्री कांस्टेंट बाहर आ जाएगा, I mean one upon three, क्योंकि अपॉन में है ना, और ये अपना e square minus one upon e, ये अपना limit n tending to infinity, और यहाँ आ गया अपना, देखो इसमें अगर आप लिमिट अप्लाई करते हो तो limit n tending to infinity, e की डिग्री वही one upon n one upon n, यहाँ three upon n three upon minus one, तो इसकी वैल्यू हो गई वन, हो गई वन, बचा क्या, ई की डिग्री थ्री अपॉन एन। अब यहाँ पर आप अपनी लिमिट लगा दो बिल्कुल, तो वन अपॉन थ्री, यहाँ पर लिमिट लगाओगे आप तो ये आ जाएगा ई की डिग्री थ्री अपॉन इनफाइनाइट मतलब जीरो, इसकी वैल्यू कितनी हो गई वन, तो ये आ गया one upon three e square minus one upon e. लीजिए खत्म, क्लियर, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में कुछ फॉर्मूले जो हैं, ये जो फॉर्मूले हैं ये क्लियर होने चाहिए, और बीच में जो हमारी एक जीपीआई, ठीक है, वो वहां पर देखना पड़ेगा कि ये भाई जीपी है तो यहाँ पर हमारा फॉर्मूला लगेगा। तो बस ये दो और दो चीजें, एक तो ये फॉर्मूला और एक हमारी जीपी, बस इस क्वेश्चन में और एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं था, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 40 हमारा कंप्लीट हो गया है। मेन हमारे ये दो फॉर्मूले, खैर इससे ये बना हमारा और एक हमारा जीपी वाला, ठीक है। चलिए अब हम करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ पर जो आगे के हमारे सारे क्वेश्चन हैं उनमें हमको चूज द करेक्ट ऑप्शन वाले क्वेश्चन हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 41 है, ये किसके इक्वल होगा, ये चार ऑप्शन हमको दिए गए हैं। तो यहाँ पर देखिए जो integration है हमारा ये इनडेफिनेट इंटीग्रल है, इसलिए देखो सभी में प्लस ही लगा हुआ है, तो ज़्यादा कोई टेंशन वाली बात नहीं है। कैसे किया जाए, तो हमने यहाँ पर लिया let I equal to this. अब यहाँ पर देखिए ई की डिग्री एक्स है और ये ई की डिग्री माइनस एक्स, तो ई की डिग्री माइनस एक्स निगेटिव है, डिनोमिनेटर में ले आएंगे तो पॉजिटिव हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर हुआ ये डी एक्स अपना अपॉन ई की degree x as it is है, और इसको लिख देंगे वन अपॉन ई की डिग्री एक्स। इतनी बात क्लियर हो गई, ठीक है। डिनोमिनेटर में आके पॉजिटिव, एलसीएम लेके इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा अपना डी एक्स अपॉन, अब देखिए ई की डिग्री एक्स का ई की डिग्री एक्स में मल्टीप्लाई, plus one upon e की डिग्री एक्स, ये integration ये ऊपर चले जाएगा तो ये हो जाएगा I equal to integration e की डिग्री एक्स अपॉन दोनों ऐड हो जाएंगे x plus x two x, तो ई की डिग्री हो गया टू एक्स प्लस वन और ये डी एक्स, ठीक है, थोड़ा सा सिंप्लीफाई हो गया ये। अब यहाँ पर हमको ये चीज़ पता है कि भाई जहाँ ई की डिग्री एक्स आया वहाँ पर integration बाय सब्सटीट्यूशन बड़े आराम से हो सकता है, क्योंकि ई की डिग्री एक्स का डेरिवेटिव भी और integration दोनों ई की डिग्री एक्स ही होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या किया, हमने लेट किया कि ई की डिग्री एक्स हो गया हमारा t, differentiating both side with respect to x, तो ये हो जाएगा d t over d x और ये आ जाएगा ई की degree x d x equal to d t. अब क्योंकि यहाँ पर लिमिट है नहीं तो कोई टेंशन है नहीं। अब आप देखो ई की डिग्री एक्स डी एक्स क्या हो गया हमारा डी टी, और ई की डिग्री एक्स को टी लिया है। अब आप बोलेंगे ई की डिग्री टू एक्स है, बट हमने तो टी लिया है एक्स को, तो कुछ नहीं, इसको ब्रेक कर लो ना, ई की डिग्री एक्स इंटू टू, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो यही मिलेगा ना। हम जो भी चेंजेस थोड़े बहुत करते हैं वो अगर चेंजेस सेम टू सेम वही हमको रिजल्ट दे रहे हैं तब आप चेंजेस कर सकते हो, अदरवाइज नहीं कर सकते, ठीक है। और इसकी जगह पे आप लिख लो टी, तो ये हो जाएगा d t upon t square plus one. अब इसका फॉर्मूला अपने को नहीं आता क्या? बिल्कुल आता है, one upon one plus x square tan inverse x, right. तो ये हो जाएगा आपका tan inverse t plus c. अब टी बाहर से लाए थे तो टी हमने लिया था एक्स, तो ये हो जाएगा टेन इनवर्स ई की डिग्री एक्स प्लस सी। अब आप देख लो आपका ऑप्शन कौन सा है, टेन इनवर्स ई की degree positive x plus c, यानी कि आपका जो करेक्ट आंसर है वो है ए। ठीक, क्लियर। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, हो गया है। अब हम देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको नोट कर लीजिए वीडियो को पॉज करके। तो नेक्स्ट है अपना क्वेश्चन नंबर 42। तो यहाँ पर न्यूमरेटर में देख रहे हैं आप कॉस टू एक्स है, डिनोमिनेटर में है sine x plus cos x का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर देखिए कॉस टू एक्स का कौन सा फॉर्मूला लगेगा। तो देखिए कॉस टू एक्स के अगर फॉर्मूले की बात करें, साइन में भी कॉस में भी, साइन कॉस टेन में भी है, तो हमको यहाँ पर कौन सा फॉर्मूला लगाना है, साइन कॉस दोनों वाला। देखिए यहाँ पर फॉर्मूला लिख देती हूँ मैं। तो देखो साइन कॉस में ये तीन फॉर्मूले होते हैं, बट क्योंकि यहाँ पर साइन भी है कॉस भी है, इसलिए हम कॉस साइन दोनों का फॉर्मूला लेंगे कॉस टू एक्स का, ठीक है। तो ये हमने लिया I equal to integration, यहाँ पर हमने लिखा cos square x minus sine square x, ठीक, और ये डी एक्स अपॉन में है अपना sine x plus cos x का होल स्क्वायर। इतनी बात क्लियर हो गई। अब यहाँ पर a square minus b square का फॉर्मूला लग जाएगा, तो ये हो जाएगा a plus b a minus b, तो cos x plus sine x और cos x minus sine x, और ये डी एक्स अपना एज it is है, अपॉन में sine x plus cos x का होल स्क्वायर। इतनी बात क्लियर हो गई। अब यहाँ पर देखें cos x plus sine x और यहाँ पर भी cos x plus sine x, यहाँ होल स्क्वायर है, यहाँ स्क्वायर से एक ये कैंसिल हो जाएगा। बचा क्या अपने पास, cos x minus sine x upon sine x plus cos x. तो यहाँ पर देखिए फिर से हम integration बाय सब्सटीट्यूशन लगा सकते हैं। डिनोमिनेटर को डिफरेंशिएट करने पे हमको न्यूमरेटर मिल रहा है, तो यहाँ पर हमने किया let sine x plus cos x equal to t, differentiating both side with respect to x, तो साइन एक्स का हो जाएगा कॉस एक्स, कॉस एक्स का हो जाएगा माइनस साइन एक्स, इसका हो जाएगा d t over d x, तो डी एक्स यहाँ आ जाएगा और इक्वल टू डी टी। ये वैल्यू यहाँ रख देंगे क्योंकि डेफिनेट इंटीग्रल है नहीं, इनडेफिनेट है तो कोई दिक्कत है नहीं। तो देखिए cos x minus sine x d x, cos x minus sine x d x ये हो गया डी टी अपॉन, और ये अपन ने टी लिया ही था, ये हो गया आपका लॉग टी प्लस सी, तो ये हो गया लॉग टी, अपन ने क्या लिया था sine x plus cos x, तो अब देख लो कौन सा ऑप्शन है, log sine x plus cos x plus c, ठीक। तो लीजिए, तो फॉर्मूला कौन सा लगाना है सबसे पहले तो ये हमको देखना होगा हमारी ज़रूरत के according. Sine x cos x दोनों थे इसलिए हमने ये वाला फॉर्मूला लगाया, क्योंकि हमको दिख रहा था कि अगर हम a square minus b square का फॉर्मूला लगाएंगे तो ये एक हमारा कैंसिल हो जाएगा। फिर हम हमारे पास जो बचा उसमें हमने देखा कि इसका डेरिवेटिव ये है, मतलब integration बाय सब्सटीट्यूशन से हो सकता है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 42 भी हो गया है हमारा कंप्लीट। अब हम करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 43, तो इसको सॉल्व करना है। तो यहाँ पर देखिए हमको बोला गया if f of a plus b minus x equal to f of x then this is equal to, तो चार ऑप्शन है, मैंने ऑप्शन अभी इसमें नहीं लिखे हैं, बहुत बड़े बड़े ऑप्शन थे, तो चलो सॉल्व ही कर लेते हैं अपन इसको। तो सबसे पहले तो देखिए ये हमारा हमको दिया हुआ है I equal to a to b x f of x d x, equation number 1। ये किसके इक्वल होगा ये हमको बताना है। अब यहाँ पर दिया हुआ है f of a plus b minus x f of x के इक्वल है, तो यहाँ पर हमारी एक प्रॉपर्टी काम करेगी। प्रॉपर्टी यहाँ पर मैं लिख देती हूँ कि अगर a to b f of x d x है तो ये इक्वल हो सकता है अपना a to b f of a plus b minus x d x के, ठीक है। तो ये प्रॉपर्टी हमारी यहाँ पर लग जाएगी, तो लगा देते हैं। तो देखिए ये हो गया I equal to a to b. अब देखिए क्योंकि x की जगह पे यहाँ a plus b minus x है तो यहाँ पर x है, इसके साथ भी यही होगा a plus b minus x f of a plus b minus x d x. अब क्योंकि हमको दिया है कि ये तो एफ ऑफ एक्स के इक्वल है तो ये तो चेंज हो जाएगा, बट ये ऐसे ही रहेगा। तो यहाँ हो जाएगा I equal to a to b a plus b minus x अपना एज इट इज, ये हो जाएगा f of x d x. इसको दे दो इक्वेशन नंबर सेकंड, ठीक है, क्लियर। अब इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड को आप ऐड कर दो, ठीक है, तो यहाँ लिख दीजिए adding equation first and second, add कर दो भाई दोनों को, फर्स्ट और सेकंड को, तो एल एच एस में एल एच एस ऐड होगा, आर एच एस में आर एच एस, तो I plus I equal to integration. अब देखिए ए टू बी दोनों में सेम है अपनी लिमिट ए टू बी, तो यहाँ एक्स एफ ऑफ एक्स में ऐड हो जाएगा a plus b minus x f of x d x, a to b ये रहा। बात समझ में आ गई, ये प्लस ये, अब क्योंकि दोनों पे लिमिट भी सेम थी तो कोई दिक्कत थी ही नहीं। आई प्लस आई हो गया अपना two I equal to a to b. अब आप देखो इस वाले टर्म में और इस वाले टर्म में एफ ऑफ एक्स कॉमन है तो ले लिया, ब्रैकेट के अंदर बचा अपना एक्स, यहाँ पर बचा अपना a plus b minus x, plus x से माइनस एक्स कैंसिल हो गया, ठीक है। I इक्वल टू ये टू मल्टीप्लाई में है तो ये आ जाएगा डिवाइड में, यहाँ पर आ गया a to b f of x a plus b d x. तो भाई ए प्लस बी कॉन्स्टेंट है तो बाहर निकाल दो इसको, तो ये हो जाएगा I equal to a plus b बाहर अपॉन में टू ऑलरेडी था, a to b f of x d x. तो ऑप्शंस में आप देखेंगे तो integration जो है ना, ये जो चीज़ है इसको सॉल्व नहीं किया गया है, तो ऑब्वियसली जो हमारे ऑप्शन रहेंगे उसी हिसाब से हम इसको कन्वर्ट करेंगे। तो अब आप देख लीजिए ये कौन सा ऑप्शन है, बुक में हम देखते हैं। तो ये जो ऑप्शन है आपका, ये है आपका ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, क्लियर। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर 43 हमारा कंप्लीट हो गया है, इसको नोट कर लीजिए वीडियो को पॉज करके। तो हमारी Miscellaneous Exercise का नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 44 और हमारी Miscellaneous Exercise का लास्ट क्वेश्चन। देखिए तो यहाँ पर बोला गया है कि ये किसके इक्वल होगा, तो सॉल्व करने के लिए देखिए यहाँ टेन इनवर्स है और यहाँ पर ये है। अब इसको हमको इस तरीके से सॉल्व करना होगा या तो कोई फॉर्मूला बन जाए, ठीक है। तो देखिए एक चीज़, ये है टेन इनवर्स और यहाँ पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर हम एक फॉर्मूला हमारा बना सकते हैं। पहले हम इसको थोड़ा सा चेंज करते हैं, हम बना क्या रहे हैं वो भी देखेंगे। ये जीरो टू वन, ये टेन इनवर्स अपना एज इट इज। यहाँ पर देखा जाए तो इस टू एक्स को हम लिख सकते हैं x plus x minus one. देखो टू एक्स को x plus x two x ही हो जाएगा अपॉन वन। इन दोनों टर्म्स में से हमने माइनस साइन कॉमन लिया, तो माइनस साइन अगर दोनों में से आप कॉमन ले रहे हैं, माइनस भी कॉमन ले लो और एक्स भी कॉमन ले लो, ठीक है। तो देखो माइनस भी कॉमन लिया और एक्स भी कॉमन लिया, तो माइनस जब कॉमन लिया तो ये एक्स स्क्वायर वाला टर्म हो जाएगा प्लस का और ये एक्स वाला टर्म हो जाएगा माइनस का, क्योंकि दोनों में से एक्स कॉमन निकल गया है तो यहाँ बचा वन। अब आप देखिए यहाँ पर हमारा एक फॉर्मूला बन रहा है, क्योंकि देखिए ये एक्स और ये एक्स माइनस वन दोनों यहाँ मल्टीप्लाई में, तो यहाँ पर फॉर्मूला मैं लिख देती हूँ Tan inverse x plus tan inverse y equal to होता है हमारा tan inverse x plus y upon one minus x y. ये जो फॉर्मूला है यही बन रहा है हमारा, tan inverse x plus y, ये वाई का काम कर रहा है, वन माइनस एक्स वाई बन गया फॉर्मूला बस। तो ये हम यहाँ पर लिख देंगे zero to one tan inverse x की जगह पे एक्स है प्लस टेन इनवर्स वाई की जगह पे है एक्स माइनस वन और ये अपन ने लगा दिया अपना डी एक्स, ठीक है। अब integration अलग अलग कर देते हैं, तो यहाँ पर आप देखें ये हो गया zero to one tan inverse x और plus d x plus zero to one tan inverse x minus one d x. इतनी बात क्लियर हो गई, ठीक है। अब इसके बाद हमने एक प्रॉपर्टी पढ़ी थी कि zero to a f of x d x को हम लिख सकते हैं zero to a f of a minus x d x, पढ़ी थी ये प्रॉपर्टी, बस यही करेंगे। जीरो टू वन, ए की जगह पे वन है, देखो ये तो आप एज इट इज रहने दो, zero to one tan inverse x d x रहने दो, प्लस यहाँ पर हमारी जीरो टू वन ए की जगह पे वन है, बस इस चीज़ का ध्यान दें तो टेन इनवर्स, अब एक्स की जगह पे है ना, ध्यान दें, सिर्फ एक्स की जगह पे अपन ए माइनस एक्स लिखेंगे, तो इस एक्स की जगह पे हमने लिखा वन माइनस एक्स और अपना minus one as it is और ये डी एक्स। बात समझ में आ गई, ठीक है। ए की जगह पे हमारा यहाँ वन है ना, तो एक्स की जगह पे ए माइनस एक्स, तो इस एक्स की जगह पे वन माइनस एक्स और minus one as it is, इस वन से ये वन कैंसिल हो गया। तो अब आप देखें zero to one tan inverse x d x अपना एज इट इज. अब आप देखिए ये टेन इनवर्स ये नेगेटिव एक्स है, तो हमको ये चीज़ पता है कि tan minus theta minus tan theta होता है। इसी तरीके से यहाँ से ये माइनस साइन कॉमन बाहर आ जाएगा, आई मीन माइनस साइन बाहर आ जाएगा, ये आ जाएगा zero to one tan inverse x d x. अब आप देख लीजिए ये प्लस का है ये माइनस का है, दोनों सेम है, दोनों कैंसिल होके आ जाएगा जीरो। तो अब आप ऑप्शन देख लो अपना कौन सा है, बी, ठीक है, क्लियर। तो क्वेश्चन नंबर 44 भी हमारा कंप्लीट हो गया है, नोट कर लीजिए इसको वीडियो को पॉज करके। बाकी भाई इस क्वेश्चन के साथ ही हमारी जो Chapter 7 की Miscellaneous Exercise थी वो कंप्लीट हो गई है और आई होप कि सारे क्वेश्चन समझ में भी आए होंगे। और आज का हमारा जो वीडियो है ये भी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करना है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह के और वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू।